और अंग्रेजी वर्णमाला में स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर के कई ऐसे अक्षर हैं जो एक ही समान दिखते हैं, जिससे यूजर को Captcha फिल करने में परेशानी होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे सोल्व Captcha के बारे में, एडिट PROFILE के बारे में और क्रिप्टो पेमेंट के बारे में। सो वीडियो में अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मंटन शर्मा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्रिप्टो पेमेंट के बारे में। यदि आप ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज खरीदने के लिए क्रिप्टो से पेमेंट करते हैं और वह पेमेंट फेल्ड हो जाता है या फिर वह पेमेंट पेंडिंग में चला जाता है, तो आप उस पेंडिंग ट्रांजैक्शन का फीडबैक उस मर्चेंट को दे सकते हैं, उस मर्चेंट को भेज सकते हैं जिस मर्चेंट के द्वारा आप पेमेंट कर रहे हैं। और इससे उस मर्चेंट को यह पता चलेगा कि उनका कितना ट्रांजैक्शन पेंडिंग या फेल्ड हो रहा है। और यह सब करने के लिए आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। पेमेंट करते समय जब पेमेंट फेल या पेंडिंग हो जाता है तो आपके स्क्रीन पर ऑटोमेटिक एक पॉपअप पेज ओपन होता है, बस आपको उसे सबमिट कर देना है। ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज क्रिप्टो पेमेंट के द्वारा खरीदने के लिए हमें मार्केट प्लेस में जाना है। उसके बाद गेट इट नाउ वाले बटन पर क्लिक करना है, नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और नीचे में जो सब्सक्राइब का बटन है उस पर क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर यदि रेवेन्यू वॉलेट में टिक लगा हुआ है तो आपको ऐसे ही छोड़ देना है और यदि रेवेन्यू वॉलेट में टिक लगा हुआ नहीं है तो आपको यहाँ पर टिक लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर Captcha वाले ऑप्शन में Captcha को फिल कर देना है। Captcha को फिल करने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करके कंफर्म ऑर्डर वाले बटन पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने पे विथ रॉकेट फ्यूल का बटन दिखेगा। अब यहाँ तक जो भी प्रोसेस हुआ है वह Onpassive ecosystem के वेब पोर्टल पर हुआ है। तो इतना प्रोसेस करते समय यदि आपके साथ कोई टेक्निकल इशू होता है तो उस इशू को Onpassive टेक्निकल टीम द्वारा सोल्व किया जा सकता है। लेकिन अब यहाँ के बाद जो भी प्रोसेस होगा वह नया page rocket fuel web portal का है। रॉकेट फ्यूल वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद जो नया पेज ओपन होगा यह page rocket fuel web portal का है। तो अब इस पेज पर यदि कोई टेक्निकल इशू होता है तो उस इशू को rocket fuel technical team solve करेगा। अब यहाँ पर आपके सामने इन क्रिप्टो ऑप्शन में से किसी एक क्रिप्टो ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है जिस क्रिप्टो ऑप्शन के द्वारा आप पेमेंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर यूएसडी कॉइन को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमें ओके पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर इस क्यूआर कोड को अपने क्रिप्टो वॉलेट से स्कैन करके पेमेंट करना है या फिर यहाँ पर जो पेमेंट एड्रेस दिया हुआ है उसे यहाँ से कॉपी करके अपने क्रिप्टो वॉलेट के पेमेंट एड्रेस में डालना है और यहाँ से पेमेंट करना है।
और किसी कारणवश यदि आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाता है या फिर पेंडिंग हो जाता है तो उस इशू को रॉकेट फ्यूल के टेक्निकल टीम को सोल्व करना है। इसमें Onpassive के टेक्निकल टीम द्वारा कुछ नहीं किया जा सकता है। और किसी कारणवश यदि आपका ट्रांजैक्शन फेल्ड हो जाता है या फिर पेंडिंग हो जाता है, आप Onpassive ecosystem के पेज पर चले आते हैं और यहाँ पर आपको इस तरह का एक पेंडिंग मैसेज दिखाई देता है। और इस नोटिफिकेशन में यहाँ पर चेक ट्रांजैक्शन स्टेटस का बटन लगा हुआ है, जिस पर क्लिक करके आप इस ट्रांजैक्शन को अपने इकोसिस्टम के वॉलेट ट्रांजैक्शन में देख सकते हैं। इस ट्रांजैक्शन के दौरान रॉकेट फ्यूल टेक्निकल टीम को फीडबैक सबमिट करने का ऑप्शन नहीं आया है। क्यूआर कोड के बाद ही रॉकेट फ्यूल टेक्निकल टीम को फीडबैक सबमिट करने का ऑप्शन आता है। और यदि पेमेंट करते समय आपके पास फीडबैक सबमिट करने का ऑप्शन आता है, पॉपअप आता है, तो आप उसे आसानी से सबमिट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इकोसिस्टम के एडिट PROFILE के बारे में। जब आप इकोसिस्टम के PROFILE डिटेल ऑप्शन पर आएंगे तो आपके सामने PROFILE डिटेल का ऑप्शन कुछ इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पर नेशनलिटी सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, जिस पर अभी यदि आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह क्लिक नहीं होगा, यह एडिट नहीं होगा। वहीं यहाँ पर मोबाइल नंबर फिल करने का ऑप्शन है, तो इस पर भी क्लिक करने पर कुछ नहीं होगा। इन PROFILE डिटेल को एडिट करने के लिए या फिर इन PROFILE डिटेल को सेलेक्ट करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ एडिट PROFILE वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, एडिट PROFILE वाले बटन पर क्लिक करना होगा। और जब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे तो यह बटन सेव बटन में बदल जाएगा और यहाँ पर कैंसिल बटन हो जाएगा। तो अब आप इसमें यहाँ से नेशनलिटी को सेलेक्ट कर सकते हैं। आप जिस कंट्री में रहते हैं उस कंट्री को आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अभी इंडिया में रहता हूँ, इसलिए मैं इंडिया को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल करके यहाँ सेव बटन पर क्लिक कर देना है। और जब आप सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका PROFILE सेव हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि जब आप नेशनलिटी को सेलेक्ट करेंगे तो सेलेक्ट करने के बाद आपको मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन में मोबाइल नंबर डालना ज़रूरी है। जब तक आप मोबाइल नंबर नहीं डालेंगे तब तक आप सेव नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बिना मोबाइल नंबर डाले जब मैंने यहाँ पर सेव किया तो यहाँ पर दिस फील्ड इज रिक्वायर्ड लिखा हुआ नज़र आ रहा है, जो रेड कलर से लिखा हुआ है। इसलिए यदि आपने अपने इकोसिस्टम के PROFILE में यदि मोबाइल नंबर नहीं डाला है और आप अपने PROFILE को एडिट करना चाहते हैं तो एडिट करने के बाद आपको वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर ज़रूर डालना है। और बिना मोबाइल नंबर डाले ही यदि आप अपने PROFILE को एडिट करेंगे तो वह सेव नहीं होगा, वह पहले के जैसा ही रहेगा। इसलिए PROFILE डिटेल को एडिट करते समय या फिर चेंज करते समय आपको इस बात को हमेशा ध्यान में रखना है। इसके अलावा अब हम बात करते हैं Solve Captcha के बारे में।
अब तक आपने पेमेंट करते समय ओ कनेक्ट का सब्सक्रिप्शन पैकेज खरीदने के लिए पेमेंट करते समय Captcha फिल करने के ऑप्शन को देखा होगा। Captcha वाले इमेज में जो भी लिखा हुआ रहता है, बस हमें उस Captcha वाले बॉक्स में फिल करके सबमिट करना होता है। यदि Captcha स्मॉल लेटर में है और हम उसे कैपिटल लेटर में लिखते हैं तो वह फेल्ड हो जाता है। जब तक captcha same to same match नहीं करता है वह सबमिट नहीं होता है। और अंग्रेजी वर्णमाला में स्मॉल लेटर और कैपिटल लेटर के कई ऐसे अक्षर हैं जो एक ही समान दिखते हैं, जिससे यूजर को Captcha फिल करने में परेशानी होता है। और इस परेशानी को दूर करने के लिए इकोसिस्टम के रजिस्टर पेज पर सॉल्व Captcha वाले ऑप्शन को ऐड किया गया है। यानी Captcha वाले इमेज में तीन प्लस तीन बराबर का साइन होगा। अब आपको Captcha वाले बॉक्स में छः लिख करके सबमिट करना है, तब वह Captcha सबमिट हो जाएगा। और इस तरह का Captcha आप इकोसिस्टम के रजिस्टर पेज पर देख सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है जीरो प्लस फाइव प्लस सिक्स बराबर, उसके बाद क्वेश्चन मार्क का चिन्ह है। अब आपको इस Captcha वाले बॉक्स में जीरो प्लस पाँच प्लस छः कितना होता है, इस Captcha वाले बॉक्स में वही लिखना है, यानी इस Captcha वाले बॉक्स में ग्यारह लिखना है। और जब आप इस Captcha वाले बॉक्स में ग्यारह लिख करके सबमिट करेंगे तो आपका Captcha सबमिट हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से सॉल्व Captcha वाले ऑप्शन को इकोसिस्टम के रजिस्ट्रेशन पेज पर ऐड किया गया है। और इससे हमें यह पता चलता है कि यूजर की परेशानी को दूर करने के लिए टेक्निकल टीम द्वारा जो कुछ भी बन पाता है वह किया जाता है। उम्मीद करता हूं इस वीडियो में दी गई जानकारी को अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इस वीडियो से संबंधित यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप उसे comment में पूछ सकते हैं।